बहराईच जिले में पिछले 40 दिनों से एक खतरनाक आदमखोर भेडिया कहर बरपा रहा है जिसने अब तक 8 मासूम बच्चों और एक महिला को अपना शिकार बनाया है मासूम बच्चों के अंगों को चीरते और उनके जीवन को निगलते हुए इस भेडिय की क्रूरता ने पूरे गाव को सदमे में डाल दिया है गाव के हर कोने में डर और सन्नाटा पसरा हुआ है वन विभाग की सभी कोशिशे इन निर्देई भेडियों को काबू करने में नाकाम्याब साबित हो रही है भले ही प्रशासन ने स्थिती की गंभीरता को देखते हुए कई टीमें गठित की हैं लेकिन इस खौफनाक मंजर में कोई बदलाव नहीं आ पाया है हम देखा ले दुए सीड़ी से दुए पाउड़ी से धारिन खाले तेसे भर देखाले गिर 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 गिये तो हमें सब्सक्राइब कर देखें तो कोलियम तनी पूंच देखा आगे जब सफाईला मिला तब द्याखा ग्रू कांगे लिह जाए पर दोर नहीं से यत्ति पड्डियू पर सफा मिला तो फिर आगे जो लें फिर आण होई गर करें तब फिर आगे दौर गियां तो आए तो आड़े खाले महन फिर आगे जिपर सामने जब पहुंचें फिर हमका जखान फिल लिह जाए वो के बाद में खेट के तरह मूड़ तब लिए जाए फिर तब आगे कुदूर ख्याद में खेदियां गर्णा के तरफ जब हमने तार पैर महन नहीं है पर यू तार आए लागा है यू जब लपट गोले में हैं तब हम गिर गें जब गिर गें तक हम उठें तो लौट के हम ना जानट वा किधर वो गवा अट्वा पर पहुड़े रहा है वह गहराइन के दे जाथ है और अट्वा पर से उत्रिया वह भाग लिए लिए पन घर का उके पीछे ना आए दो घर का भाली डरन में हाँ तब हुआ गयें तो पैर मिले और वू पालोड के हैं हम नहीं मिलाओ हाँ दुबारा आवा थे है को वह के रात में हैं उके भोर पहार खाना घटना भय है 22 के 22 के राच के भोर फिर आवा तो इस पर आए के हैं इस पर इस से पर पहुंचा तो राद भर कोई पहुड़ा से ना आई है बच्चन के हैं सबका कमरंबंद कहीं दिन जाथ है ओके बाद में छट पर लाठी डंड पर लेटी थी वहां पता नहीं कि धर से आया उस पर हम लगी या फिर वह चार पाई पर से उठा गए पर आंगन में लेकर क्या वह पटका फिर मुझे आवाज आवाज सुनाए दी फिर हम मैंने दोड करके घर में से निकला वाहे फिर जैसे कि अट्याटा फिर मैंने देख की भेडिया दोनों पैर धर चत्ते पर और वो नटी को काट रहा फिर हमने खुब चिलाया पापा मेरे चत पर थे भाईया वह भी पढ़ रहे थे ते फिर सो गए फिर उन्होंने उन्होंने चिलाया तो पापा उतर गया है मैंने एक-दो इटा मारा वह नहीं भागा फिर मै बारा बंकी के वन अधिकारी आकाश दीब बधावन और डियम ने मिलकर 16 अधिकारियों को इस अभियान में शामिल किया है परंतु भेडियों के आतंक में कोई कमी नहीं आई है ग्रामीन अब रात रात भर जाक कर पहरा देने पर मजबूर है लेकिन अपने ही घरों में सुरक्षित महसूस नहीं कर पा रहे हैं बच्चों का बाहर खेलना हंसना खेलना सब कुछ जैसे खत्म हो गया है गाव के अगर कोई और जानवर का वहां पर मूत्री अमल वगरा पानी में मिक्स करके डाल देंगे तो वहां से निकलने के संभावना है इसी मामले में जो आकास पुदावन सरे इस पहले इफो का तरने गाट रहे चुके अभी इफो बारा बंकी है उन्होंने ये बताया कि ये कर सक जैसे होगा जैसे आदेश आएगा इसके मामले में हम अगर जाएंगे तो हमारे लिए खत्रा है ये समझकर वहां से निकल जाता है इसके लिए ये वस्ताव है कि ये कर सकते है वन विभाग ने अब इन आदमखोर भेडियों को रोकने के लिए एक नया तरीका खोजा है हाथी के गोबर और यूरिन का इस्तमाल DFO बहराईच का मानना है कि हाथी के गोबर और यूरिन की तीवर दुरगंध छोटे जानवरों को उस इलाके में प्रवेश करने से रोक सकती है इस गोबर और यूरिन को पानी में मिलाकर गाव के किनारों पर छिड़काव किया जाएगा ताकि इन आदमखोर भेडियों को गाव के अंदर आने से रोका जा सके लेकिन सवाल उठता है क्या यह तरीका कारगर साबित होगा या फिर गाव के लोग इसी भयावाता में जीते रहेंगे अपने बच्चों की मासूम जिंदगी को खोने के डर में डूबे रहेंगे भय और निराशा के इस माहौल में ग्रामीनों को सुरक्षा की सक्त जरूरत है वन विभाग और प्रशासन को इस समस्या का जल से जल समाधान निकालना होगा ताकि बहराईच के लोग फिर से चैन की सांस ले सके और मासूम बच्चों की हसी इस गाव की गलियों में गून सके लोकल एटीम के लिए बहराईच से बिन्नू बालमीकी की रिपोर्ट